इस वीडियो में बात करेंगे ओपो एनको एर्ट वायरलेस एर बर्ट्स के बारे में जो की लॉंच हो चुकी है इटली में और कफी चल दी इसे कंपनी और भी जगे लॉंच कर देगी इंटरनेशनली सो आईए बात करते है सबसे पहले इसके प्राइस के बारे में तो इसका प्राइस कंपनी ने रखा है 99 यूरो जो रफली कनवर्ट हो गया आता है 9000 रुपे के प्राइस पॉइंट पे और ये दो कलर्स में एविलेबल होगी एक है वाइट कलर और इसका एक है ब्लैक कलर इट और इसमें लगा है dual microphone जो की AI functionality के साथ में आता है साथ ही साथ इसमें एक और option भी है जो की simulate कर देता है human binaural hearing system को जो allow करता है इसको जो आसपास की human voices है उसको separate कर देता है background की voices से यह आता है touch control system के साथ जो की आप इससे control कर सकते है tracks को volume को आप voice calls ले सकते हैं और अपना activate कर सकत है voice assistant और भी बहुत सारी चीज़े आप इसको जो इसका touching stamp है उससे बहुत साई चीज़े control कर सकते है सबसे अची बात इस earphone की है इसकी battery की यह उसकी battery है वो है 440 mH की जो last करती है चो 20 गंटे तक एक single charge में continuous listening के बाद भी और यह deliver करती है 15 hour का talk time साथी साथ में और यह support करती है fast charging को ओप एनको air यह deliver करती है 8 गंटे की battery life अगर आप इसको सिर्फ 10 मिनट चार्ज करेंगे तो 10 मिनट चार्ज करने में आपको लगबख 8 गंटे का जो है time यह दे सकती है connectivity के लिए इसमें दिया गया है Bluetooth version 5.2 और इसमें low latency है काफी तो यह जो आसपास के volumes हैं और audio है वो company ने कहा है कि यह जो ओपो इनको air है यह manage कर सकते हैं आप इसको hey melody app के through तो अभी company ने सिर्फ इसकी इतनी ही जानकारी दी है और यह लगबख 6 मई के आसपास जो है इसको event जो है रखा है OPPO K9 के साथ में इसे company launch करेगी so guys इतना इतना इस वीडियो में अगर यह वीडियो अ सब्सक्राइब करना मत भूले थैंक्यू सो मच गाइज